मन्चा सीन प्रज़त के दुड़ेश अध्यक्ष जट्रा आवलू जधान महासी चीफ आलूप मिहता साहब मैलर वोर्चा किरास के अध्यक्ष कांती सिंग जी पुर्वध्यक्ष पुर्मिश नहाँ जानिश्मंद राजी सवर सांसर मलोर जाजी अध्यक्ष पुर्वध्यक्ष नौजवान दोस्तों माताओ बहनाव जाड़े बच्चों आज देश जिस विसम परिशियती से गुज़र रहा है उसमें विहार का जो अनूर दर्शी नेत्मिक्ष वह इस सूबे के साथ लगातार पंद्रवर्शों से चन्द करता रहा है अमारे नेता मौदरम जगाव जालू पुर्शाद जी ने आजाली के बाद से 9 मार्च 1990 तक लिहार के समाम मुस्के मत्कियों ने बिला कर दी जितने विश्विध्यारे कायम नहीं किये उतने अकेले उन्हों ने च्चाइड दोर्शी कायम करने का काम किया था और सत्ता सम्हालने के बाद आठ मैने के भीतर मात्री समा राबडी जी ने मौलान मजारूल हा कर भी फारसी विश्विध्यारे पटना फापित करने का काम किया था लेकिन मैं पूछना चाहता हूं कि देश के वजीर आदम नारेंद्र बूदी जी ने कितनी इल्वर्श्टी पूलने का काम किया यदि फेले की स्टाइन वर्श्विध्यारे को स्梁भाओने का कम किया जो नाजवान है थात्र है वो पलिस्टान है है और जब आप देखें कि विरोजगारी दर तो देश के अंदर जिसके पहले कभी इस तरह से नहीं हुआ था दो करोर रोजगार का वादर करके जो सरकार आई थी और अभी जो डबल इंजन की सरकार यहां पर चल नहीं है उसको म समविधान को बचाने के लिए हमें चाहिए जो भी स्टेप लेना पड़े हम लेंगे भले हमें उसका सियासी नुक्सान हो जाए अभी अभी एक पैसला आया है कि आरक्षन मौली का लिकार नहीं रगया है यह बुद्ध का देश है यह वीपी सिंग अर्जुल बिंग का दे इसलिए किया जो बेरोज़कारी हटाओ भगाओ यास्रा है उसका सिर्फ और सिर्फ यही मक्सद है कि हम एक नए बिहार के दिर्मान की और प्रत्थान करेंगे पिरस्विध के लिए सिर्थो में और हमारा बाती किसी फिजूल के मुद्दों से कोई देना देना नहीं है हम हमारे इसलतार जब बलेगी तो लादुजी और रावजी के पस्केनों पर चलते हुए जो पाहली हमारी इसलता होगी जैन्यों देटी एक इंवर्स्टी जिहार में रिकायन हो इस विज्दा में बढ़ने का काशिया जाएगा आज को सुपालन हो किसानी हो जो ग्राम के रा पर लायन लगातार बढ़ रहा है लोग अपने पड़िवार को चलाने के लिए जिसको जहां कहा गया है जो आजिके तार्मी है उनके सिवा कोई नहीं आएगा और मैं सभी साथ्वों को करने दिप्रादना करता हूं करता हूं कि यहां प्रवस्ता में श्यों करिए जो प्र और मैंने कहीं वराफ्तिया जन्दादल के सम्मान के खिलाफ साम कर रहा है जिसको जहां बढ़ते का असानियत है कि बिया करके बढ़ते और शम्शे बख लो जहां आप हो मुश्यदी से काम करो बहुत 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 बदाद कास्यों मैं अपनी बाद खर्शन करूं इसकास्थि आज हर सिक्तर में लोग परिशान है और एक तेर है नपनते तुखाते जो सरह कमाकर माए गए हाए ताली मुपाकर लखेतों मिरेहट चलाने के काबिल लबादार में माल जोने के काबिल तो इसलिए हम बच्चों का ये बुरा हाल करते सरकार में रख दिया है हम 2020 का जो चुना है बहुत सकारत हक्ता के साथ जहार के पुराने जौरत को लोटाने के लिए लगे और जो सांगटनिक चुनाओं में भी आपने देखा है कि अतिपिश्णों को आरेक्षन दलीतों आदिवासियों को आरेक्षन दिया गया है वह जिसकी द्रोप से बाती दलों को भी बादे करेगा कि लोकसंत की जरों को मजबोस करने के लिए समाज के अंतिपाइदान के लोगों को भी सिस्टम में जगह मिले यही काम चिकट वितरन में भी होगा इसलिए हम लोग पार्टी के संदेश को गाउं जमार टोले महले में ले जाने का काम करें और जिस तरह से करकुरी जीन अतिपिश्रों के लिए काम किया था उनके बच्चे भी लगातार लोटरिया पाने लगेते बढ़ा कर लालु जी ने 14 प्रतिश्च किया रावरी जी ने उसको बढ़ा कर 18 प्रतिश्च किया और यहां पब्लिक कमिट्मेंट है ते जस्मी जी का सरकार बनने के साथ आतिपिश्रों कारेक्शन बढ़ा कर 40 प्रतिश्द किया जाएगा जिसले इस बात को जगह जगह पहुँचाया जगह और हमारी फिर्फ और फिर्फ एक ही प्रतिवत्ता है कि हम समाज के हर बर्ट के लोगों को लेकर चले जहां जगनात बिश्रा का डेवलप्मेंट का मॉडल था कुछ आप लोगों का विकाज तो है लागो पुर्साज के जवलप्मेंट का मॉडल था जवलप्मेंट पर ओल जवलप्मेंट अपॉल जहां किराएं मुखारों बोला लाम तुपारियों इस तरह के लोग भी समाज के अंदर परिवर्सन की बयार को बहाने का काम कर सके किसी मुभीतों यकीन के साथ कि सेज़स्पीजी के निस्क्रिसों में एक बार नए विहार की ओर हम लोग कदम बढ़ाएंगे हमारी सरकार बंगी, भर मिर ठेप सरकार बनेगी, समाजिक लागी सरकार बनेगी आपका बात शुक्रिया, एनकानाब गंदाबाद, समाजिक लाग गंदाबाद